हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS के सेशन में आप सभी का हमारे चैनल THE EXAM TOPPERS में मैं संदीप कुमार झा बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि हम डेली CURRENT AFFAIRS के सेशन में बात करते हैं कि देश दुनिया में क्या रहा, क्या हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और हमारे नॉलेज के इंप्रूवमेंट के लिए हमें क्या जानना जरूरी है, हम उन्हीं के बारे में जानते हैं। आइए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पच्चीसवां बी ई एस एक्सपो 2019 का आयोजन देश में कहाँ किया जा रहा है? दोस्तों, इसका सही आंसर है नई दिल्ली। बेस एक्सपो 2019 का आयोजन दिल्ली के प्रगति मैदान में 17, 18, 19 जनवरी को किया गया है। इसका उद्घाटन सूचना व प्रसारण सचिव अमित खरे व ट्राई के चेयरमैन आर एस शर्मा ने किया। इसमें कुल 25 देश व 30 कंपनियां भाग ले रही हैं। Next question, doctor Jitendra Singh ने बेंगलुरु में उन्नति कार्यक्रम का उद्घाटन किया। यह कार्यक्रम किस क्षेत्र से संबंधित है? दोस्तों, इसका सही आंसर है इसरो। इसरो के बारे में कल भी बताया गया था, जैसा कि इसरो के वर्तमान चेयरमैन के शिवान व इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसत्तर में की गई थी। दोस्तों, इसका जो उद्घाटन किया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने, ये उत्तर पूर्वी क्षेत्र के परमाणु ऊर्जा व अंतरिक्ष विकास राज्य मंत्री हैं, जिन्होंने इसका शुभारंभ किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय संतरा महोत्सव, द्वितीय विश्व संतरा महोत्सव का आयोजन देश में कहाँ किया गया है? इसका सही आंसर है नागपुर। दोस्तों, महाराष्ट्र का नागपुर संतरे के लिए काफ़ी फेमस स्थान है, जहाँ के संतरा पूरे भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में भी निर्यात किया जाता है, जिसका आयोजन निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किया गया है। Next, Laureus world comeback of year award, यह स्पोर्ट्स के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। इसमें नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन बना है? इसका सही आंसर है विनेश फोगट। यह अवार्ड इन्हें मात्र 24 वर्ष की आयु में मिल चुका है। इन्हें यह अवार्ड लंबी चोट से जूझने के बाद भी गोल्ड कोस्ट राष्ट्रमंडल खेल व जकार्ता एशियन खेल में गोल्ड मेडल जीतने के लिए प्रदान किया गया है, जो कि इनका एक अभूतपूर्व प्रदर्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2019 के जापान पुरस्कार के लिए किसे नामांकित किया गया है, किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों, इसका सही आंसर है डॉक्टर रतन लाल। डॉक्टर रतन लाल को यह अवार्ड विज्ञान के भारतीय मूल के प्रोफेसर हैं। इन्हें जैविक उत्पादन व पारिस्थितिकी के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए प्रदान किया गया है। इस, इसमें इन्हें 50 मिलियन जापानी येन व प्रमाण पत्र व स्मारक स्वर्ण पदक प्रदान किया गया है। जापान की राजधानी टोक्यो है व यहाँ की मुद्रा जापानी येन है व जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री शिंजो आबे हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे याद रखिएगा। और यह अवार्ड जापान प्राइज फाउंडेशन ने अमेरिका के कोलंबस में ओहियो राज्य में प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
ऑस्ट्रेलिया में सभी प्रारूपों में द्विपक्षीय श्रृंखला जीतने वाली पहली मेहमान टीम कौन सी बन गई है? इसका सही आंसर है भारत। सभी प्रारूपों में अर्थात टेस्ट, वनडे व ट्वेंटी ट्वेंटी तीनों फॉर्मेट में जीतने वाली टीम भारत बन गई है। नेक्स्ट, हाल ही में किसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग महानिदेशक जांच के रूप में नियुक्त किया है? दोस्तों, इस संस्था की एक सहायक संस्था है जांच एजेंसी अन्वेषण का कार्य करती है, उसका महानिदेशक प्रभात सिंह को नियुक्त किया गया है। इनका कार्यकाल 2020 तक रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिनेमा के भारतीय राष्ट्रीय संग्रहालय एनएमआईसी का उद्घाटन आज कहाँ करेंगे? दोस्तों, इसका सही आंसर है देश की फिल्म सिटी कही जाने वाली नगरी, फिल्म नगरी मुंबई। मुंबई में इसका आज वे उद्घाटन करेंगे। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि यह श्याम बेनेगल की अध्यक्षता में संग्रहालय सलाहकार समिति द्वारा निर्देशित किया गया है। इनके निर्देशन में इसका निर्माण किया गया। इसमें चित्र, इंटरैक्टिव प्रदर्शन, मल्टीमीडिया द्वारा भारतीय सिनेमा की शताब्दी लंबी यात्रा का, शताब्दियों लंबी यात्रा का आनंद लेने में सक्षम हो सकेंगे, जिसमें पूरी भारतीय फिल्म के बारे में संपूर्ण जानकारी होगी। नेक्स्ट, पंडित दीनदयाल दिव्यांग पुनर्वास योजना डीडीआरएस पर क्षेत्रीय सम्मेलन का आयोजन देश में कहाँ किया गया? इसका सही आंसर है मुंबई। यह सम्मेलन दिव्यांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण विभाग व सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया। इसमें इनकी शिक्षा व पुनर्वास हेतु कुछ कार्यक्रमों एवं उनके बारे में चर्चा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Sardar Vallabh Bhai Patel institute of medical sciences and research institute का उद्घाटन प्रधानमंत्री द्वारा कहाँ किया गया? इसका सही आंसर है गुजरात के अहमदाबाद में किया गया है। दोस्तों, यह एक विश्व स्तरीय अस्पताल है जो 1500 बिस्तर का होगा और यह अहमदाबाद नगर निगम द्वारा बनाया गया है। इसमें आयुष्मान भारत योजना में जो भी कार्य किए जा रहे हैं उसमें भी काफ़ी लाभ मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के किस राज्य में शौर्य पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? देश के किस राज्य ने शौर्य पुरस्कार प्रदान करने की हाल ही में घोषणा की है? इसका सही आंसर है पंजाब। दोस्तों, पंजाब राज्य ने घोषणा की है कि वह प्रत्येक वर्ष ग्यारह हजार रुपये राशि के इस पुरस्कार को प्रदान करेगा। यह पुरस्कार प्रत्येक शहीद पुलिसकर्मी की स्मृति में उस ब्लॉक में एक विद्यार्थी को वीरता के लिए प्रतिवर्ष प्रदान किया जाएगा जिस ब्लॉक में वह स्कूल स्थित है जहां उक्त पुलिसकर्मी ने शिक्षा ग्रहण की थी। इसके लिए यह अवार्ड प्रदान किया जाएगा। दोस्तों, ये था आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का सेशन, जिसमें हमने आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में चर्चा की। और आज का जो प्रमुख क्वेश्चन है उसके बारे में बात करते हैं। देश के किस शहर में इंडिया रबर एक्सपो 2019 का उद्घाटन किया गया? इसके चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं, चेन्नई, मुंबई, केरल व कोलकाता। दोस्तों, अगर आपने कल का सेशन देखा होगा तो आप इसका आंसर जरूर देंगे, इसलिए इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें। Thanks for watching. जय हिंद।